अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमिर है। आज मैं आपके साथ जो गेटवे शेयर करने वाला हूँ वो है Easypaisa का Payment Gateway. जो मर्चेंट या फिर जो बिजनेस मैन Easypaisa का Payment Gateway लेना चाहते हैं या फिर जो यूज़ कर रहे हैं या फिर जो इंस्टॉलेशन करने की कोशिश कर रहे हैं उनको कोई मसला आ रहा है और जो Easypaisa का merchant account क्रिएट करना चाहते हैं नहीं कर पा रहे, किसी भी तरह का कोई इशू है, तो मैं कोशिश करूँगा कि आज अ, वो सारे इश्यूज़ क्लियर करूँ और integration कैसे होती है, उससे पहले जो merchant account है वो कैसे क्रिएट होता है वो मैं आपको बताऊंगा और इंस्टॉलेशन कैसे होती है, उसके बाद जो इसकी प्लगइन की कॉन्फ़िगरेशन है वो कैसे होगी वो मैं आपको बताऊंगा। एंड लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि डेमो अकाउंट मतलब कि डेमो ट्रांजैक्शन कैसे करनी है। ठीक है, सबसे पहले इंट्रोडक्शन की बात करेंगे। आप जितने भी पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं, जितने भी पाकिस्तानी मर्चेंट हैं, आप सबको पता है कि जो Payment Gateway है Easypaisa का वो ईज़िली मिल जाता है। थोड़ा सा इसका प्रोसीजर है, आ, मैं आपको वो भी आपको गाइड करूँगा। लेकिन ये Easypaisa Payment Gateway का जो करता क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। थोड़ी सी इसके बारे में ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूँ। इनकी वेबसाइट पे ये शो हो रहा है कि 10.5 मिलियन मंथली एक्टिव इनके यूज़र हैं। उसके अलावा 24 मिलियन प्लस इनकी ट्रांजैक्शन होती हैं और एक साल में, और एनुअल जो इनका ऑनलाइन थ्रू आउट है वो है 14 बिलियन प्लस। ठीक है, ये पीकेआर में है, तो माशाल्लाह से अच्छा इनका थ्रो आउट थ्रो थ्रोपुट है। तो उसके बाद नीचे आते हैं, इनके जो पार्टनर्स हैं, पार्टनर्स में ये बता रहा है दराज है जो कि आप सब जानते हैं दराज के बारे में, पीएसओ है, इसके अलावा डीजी खाता है, बर वक्त है, मतलब जितने भी बड़े बड़े पाकिस्तान के बिजनेस मर्चेंट्स हैं वो आपके सामने यहाँ पे शो हो रहे हैं। नीचे आ जाइए, जो बेनिफिट्स बता रहे हैं, बेनिफिट्स में कह रहा है कि रियल टाइम सेटलमेंट दे रहे हैं ये, integration ईजिली यूजिंग और मल्टीपल integration मेथड्स। अच्छा, वो मैं आपको कुछ इसमें बताऊंगा। उसके बाद आप यहाँ आए तो payment options use by thousands of merchants, millions consumer, okay, और मॉनिटर योर ट्रांजैक्शन। अच्छा, ये डैशबोर्ड भी देते हैं, डैशबोर्ड के ज़रिए ये मतलब हम अपनी ट्रांजैक्शन को भी देख भी सकते हैं और ये भी मैनेज कर रहे होते हैं। थ-, नीचे आए तो ये modes of payment you can add, इसमें ये मोबाइल अकाउंट का ऑप्शन दे रहा है और इसके अलावा ओवर द काउंटर भी ऑप्शन दे रहा है। अगर हम ऐड करेंगे तो जो कस्टमर होगा आप आ, हमारा क्या करेगा, आप उसकी मर्ज़ी होगी, वो हमें अपने मोबाइल वॉलेट से पेमेंट करना चाहे या फिर उस वो ओवर द काउंटर पेमेंट करना चाहे। ओवर द काउंटर का मतलब है कि जब वो पे करेगा, पे करने के बाद उसको एक ऑटोमेटिक टोकन रिसीव होगा उसके मोबाइल नंबर पे, वो वहाँ जाएगा शॉप पे, वो अपना टोकन नंबर शो कराएगा और बिल पे करेगा जितना अमाउंट होगा। पे करने के बाद वापस आएगा मर्चेंट की वेबसाइट पे, मर्चेंट को वो तो जो रसीद रसीद होगी, स्लिप होगी वो शो कराएगा और अपना जो ऑर्डर होगा वो प्रोसेस करवा पाएगा। अच्छा, इसके बाद नीचे आ जाए, ये है जी इनकी फ़ीस, राइट। ये कह रहा है, ये कह रहा है कि there are no annual or installation charges and you will only charge per transaction. जैसे मैंने आपको पहले बताया था paymob के बारे में, paymob भी ऐसे ही करता है, वो भी किसी तरह की कोई चार्जेस नहीं लेता, वो भी पर ट्रांजेक्शन चार्ज करता है। बट paymob एक अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है, वो फिनटेक कंपनी है, ये एक लोकल है। अच्छा, इसके बारे में आपको बता दूँ, ये कहता है कि easypaisa मोबाइल अकाउंट से अगर पेमेंट होती है, फॉर एग्जांपल मेरे पास मोबाइल अकाउंट है, ये ठीक है, easypaisa का की ऐप है, तो मैं अगर उससे पे करना चाहूँ तो जो मर्चेंट है, मर्चेंट को वन परसेंट चार्ज होगा। मैं कस्टमर हूँ, मैंने पे कर दिया अपने अकाउंट से, लेकिन मर्चेंट को, ठीक है, मर्चेंट को ये चार्ज करेगा पर ट्रांजैक्शन वन परसेंट, ऑलराइट। अगर वो over the counter customer pay करना चाहता है तो ये मर्चेंट को चार्ज करेगा टू परसेंट पर ट्रांजैक्शन, ऑलराइट। ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। यहाँ पे तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, तो मैं आपको अभी प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। ये वीडियो लंबी हो सकती है, तो जो मेरे भाई इंटरेस्टेड हैं वो इस वीडियो को देख सकते हैं, और जो जो इंटरेस्टेड नहीं है वो चाहे तो स्किप कर सकते हैं, ऑलराइट। अच्छा, ये इसमें कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं, अगर आपके आप खुद भी पढ़ सकते हैं, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, लेकिन मैं थोड़ी सा ओवरव्यू दे देता हूँ। अच्छा, मैंने जैसे पहले बताया है कि ये जो ऑप्शन दे रहा है वो है मोबाइल अकाउंट का और ओवर द काउंटर का, एंड के वाई सी इनकी बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। इसके अलावा कोई इसमें ख़ास चीज़ नहीं है, मैं पहले बता चुका हूँ। नो एनुअल फ़ीस, इनके एनुअल फ़ीस और मंथली और सेटअप चार्जेस कुछ भी नहीं है। और इसके लिए कौन अवेल कर सकता है भाई, जिसके पास वेबसाइट है, लाइव वेबसाइट है और मोबाइल एप्लीकेशन है, वो इसको अपनी वेबसाइट पे यूज़ कर सकता है, ठीक है। कोई इतना लेंथी प्रोसेस नहीं है, सिंपल सा प्रोसीजर है। हाँ, टाइम टेकिंग है, वो आपको मैं बता दूंगा। एंड नीचे है तो आ, कुछ ख़ास नहीं है। ऑलराइट, इनकी ईमेल एड्रेस है, आप चाहें तो वो भी इसको भी रीच आउट रीच आउट कर सकते हैं। एंड चलें, अभी क्योंकि थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था, मैं सोचा था आपको दे दूं। इसके बाद हम चलते हैं, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है how to register with Easypaisa merchant account. मैं आपके साथ लिंक शेयर कर दूंगा। अभी आप सिंपल चाहें तो जो गूगल है, गूगल की गूगल पे जाकर भी सर्च कर सकते हैं, बट क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक लिंक है, आप क्या करते हैं, मैं आपको ये लिंक शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो डायरेक्टली भी इनके पोर्टल पे आके साइन अप कर सकते हैं। जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इधर आ जाएंगे इस पोर्टल पे। इस पोर्टल पे आपके सामने शो हो रहा है, कह रहा है कि अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो आप इसको लॉगिन करें, अगर अकाउंट नहीं है तो साइन अप करें। बेसिकली मेरा अकाउंट नहीं है, मैं भी आपके साथ पहली दफ़ा ही साइन अप करूँगा, तो इसमें कोई अगर आ, मिस्टेक हो जाए तो भाई पहले मदद करता हूँ। मैं साइन अप करने लगा हूँ। साइन अप में क्या क्या मांगता है वो मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपके साथ फिल ही करूँगा, ठीक है। आपने सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट करना है online payment, alright, online payment select करेंगे। उसके बाद आप फर्स्ट नेम, जो भी आपका फर्स्ट नेम है वो सिलेक्ट करेंगे। मेरे पास यहाँ ऑटोमेटिक आ रहा है तो मैं यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। फर्स्ट नेम करना है आपने, उसके बाद मिडिल नेम अगर है तो ठीक है, अदरवाइज़ इसको छोड़ दें और लास्ट नेम करेंगे आप। एंड यहाँ पे आप करेंगे आपका ईमेल एड्रेस जो रनिंग में होगा, ठीक है। मैं अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे दे रहा हूँ, ऑलराइट। और मोबाइल नंबर जो आपने देना है वो आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, ऑलराइट, क्योंकि यहाँ पे इस मोबाइल नंबर पे आपको अभी ओटीपी आएगा, मोबाइल नंबर पे भी आएगा और ईमेल एड्रेस पे भी आपको ओटीपी आएगा। तो काइंडली ये वही मोबाइल नंबर दीजिएगा जो आपके पास अवेलेबल हो और वही ईमेल एड्रेस यहाँ पे एंटर कीजिएगा जो आपके पास अवेलेबल हो। पासवर्ड आपने यहाँ पे एंटर करना है। पासवर्ड में आपने कैपिटल, स्मॉल, उसके बाद न्यूमेरिक और स्पेशल कैरेक्टर आपने यहाँ पे ऐड करने हैं, राइट। मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट करने की कोशिश करता हूँ, अगर होता है तो नहीं, नहीं होगा, राइट। मैं दोबारा यहाँ पे टाइप करूँगा कंफर्म पासवर्ड में same capital, small and special character. इसके बाद ये कह रहा है कि ये जो है ना डिस्प्ले अबव जो टेक्स्ट ऊपर शो हो रहा है ये आप यहाँ पे एंटर करेंगे, ये कैप्चा होता है बेसिकली। ये हमने अगर ऐड यहाँ पे पुट नहीं करेंगे देन ये हमारा अकाउंट नेक्स्ट प्रोसीड करेगा ही नहीं, ऑलराइट। ये है आर एस वाई ई वाई और यहाँ पे हमने ये लाजमी टिक करना है, एग्री पे लाजमी हमने मार्क करना है, अदरवाइज ये नहीं करेगा। एक्सेप्ट नेक्स्ट। अच्छा, अब अब करना क्या है कि हम इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अच्छा, रिटेल पेमेंट पे हम लाजमी यहाँ पे कर लेंगे क्योंकि आई थिंक यहाँ पे स्टैरिक्स ने दिया हुआ है। उसके बाद मैं करूँगा यहाँ पे नेक्स्ट। राइट, आई थिंक यहाँ पे कोई एरर दे रहा है, सॉरी ये हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, अभी मुझे जस्ट लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए मुझे अपना जो ईमेल एड्रेस है वो ही देना होगा, मैंने वहाँ पे मेंशन किया था, और पासवर्ड यहाँ पे लिखूंगा मैं अपना जो अभी मैंने बनाया है। ओके, अभी मुझे क्या करना है मेरे भाई, अभी मुझे करना है लॉगिन। साइन अप हमारा कंप्लीट हो चुका है, अब हम लॉगिन करने वाले हैं। लॉगिन करने के लिए मैंने पासवर्ड सॉरी ईमेल एड्रेस से आपने यहाँ पे एंटर किया और पासवर्ड एंटर किया है। उसके बाद अब मैं इसको गो पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको एक गो का बटन नज़र आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। आई थिंक यहाँ पे एक एरर दे रहा है मुझे कोई, मैं दोबारा करके देखता हूँ एक सेकेंड और रीलोड करके देखता हूँ। राइट, मैं लॉगिन करके, अच्छा जी, जैसे मैं इस पर क्लिक किया गो पे तो ये लॉगिन हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे अब करना है क्रिएट न्यू रिक्वेस्ट, ठीक है। इस पर क्लिक करूँगा।
राइट, ये सारा वो फॉर्म आ गया है जो मुझे फिल करना है और जिसके थ्रू मुझे अ, मेरी मेरी जो वेबसाइट है या फिर मेरा अकाउंट है उसको केवाईसी किया किया जाएगा एंड अप्रूव करके मुझे आईडी दी जाएगी, ठीक है। इसमें लेंदी प्रोसीजर है। आप मैं फिर से कहूँगा कि ये वीडियो लंबी होने वाली है, तो जो इंटरेस्टेड हैं वो इस वीडियो को एंड तक देखें और जो नहीं है वो स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ पे जो कस्टमर की डिटेल है वो फिल होगी। एग्जैक्ट डिटेल आपने फिल करनी है, उसमें कोई गलती नहीं करनी। गलती करेंगे तो आपका अकाउंट डिसअप्रूव हो जाएगा, ठीक है। मैं फटाफट ये डिटेल फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद मैं दोबारा से आपको नेक्स्ट पेज पे क्या-क्या, वैसे मैं यहाँ पे ओवरव्यू ले लेता हूँ कि क्या-क्या चाहिए होता है। शनाख्ती कार्ड नंबर चाहिए होगा जो ऑनर है, ठीक है, उनकी फादर नाम फादर का नाम चाहिए एंड मेल फीमेल है वो करेंगे आप यहाँ पे। और पर्पस अकाउंट में आप क्या करेंगे, ऑनलाइन अकाउंट पेमेंट सेलेक्ट करेंगे, रिटेल नहीं करेंगे आप यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट सेलेक्ट करेंगे, राइट। एंड पाकिस्तान सिटीज़न कौन से, आप पाकिस्तानी हैं तो पाकिस्तान सेलेक्ट करेंगे। एंड नीचे आ जाएं, सिटी में आपका जो भी सिटी है वो सिलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पे कराची सेलेक्ट कर लेता हूँ, राइट। आपका जो भी है वो आप सेलेक्ट करेंगे। एंड उसके बाद बिजनेस एड्रेस जो आपका है रजिस्टर्ड है वो यहाँ पे लिखेंगे। एंड इसके अलावा कोई एड्रेस है तो वो भी यहाँ पर लिखेंगे। अगर बिज़नेस एड्रेस अलग है और कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस अलग है तो वो आप यहाँ पे लिखेंगे, राइट। अगर सेम है तो यहाँ पे सेम कर देंगे, इधर क्लिक कर देंगे, राइट। ये हो गया। अच्छा, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि account handler is different from, नहीं, अगर आपका अकाउंट हैंडलर कोई अलग है देन आप यहाँ पे करेंगे, अगर सेम है तो आप इसको नो कर देंगे, ठीक है। उसके बाद इस साइड पे आ जाएं, इस साइड पे बिजनेस की डिटेल है आपकी, बिजनेस नेम क्या है, लीगल नेम क्या है। बिजनेस नेम मतलब एक होता है, फॉर एग्जांपल आपकी जो बिजनेस रजिस्टर्ड है वो एबीसी के नाम से है और आप जो रन कर रहे हैं वो कर रहे हैं एक्स वाई जेड के नाम से, यानी कि एक्स वाई जेड जो है वो एबीसी के अंडर आता है। तो इसीलिए जो आपको यहाँ पे लिखना है बिजनेस नेम ये है और सॉरी लीगल नेम ये है और बिजनेस नेम ये यूज़ कर रहे हैं, तो ये यहाँ पे आपने फिल करना है इस तरह से। मैं करके भी दिखाऊंगा आपको। उसके बाद डेट ऑफ कॉर्पोरेशन है कि आप कब से बिजनेस कर रहे हैं वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, ईयर या फिर डिटेल वगैरह मेंशन करेंगे। टेरर फाइनेंसिंग अगर ऐसा कुछ है तो आप यहाँ पे येस करेंगे, अदरवाइज़ यहाँ इसको नो नो रहने दें क्योंकि इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑल डिफ़ॉल्ट ही सेटिंग हो चुकी है। अच्छा, यहाँ पे आपका एक नंबर है प्राइमरी नंबर, अगर सेकेंडरी नंबर देना चाहते तो यहाँ पे लिख सकते हैं, अदरवाइज़ ये प्राइमरी नंबर ही इसको रहने दें। अच्छा, अभी मैं इसको फिल करता हूँ, फिल करने के बाद मैं आपको दोबारा शो जी। अच्छा, मैंने ये डिटेल फिल कर ली है, अभी मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। आपने डिटेल फिल करनी है, डिटेल फिल करने के बाद आप नेक्स्ट पे आ जाइएगा।
नेक्स्ट पे आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ पर आपको आ, कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह आपसे हो सकता है ये मांगे, लेकिन मैं क्योंकि सोल प्रोप्राइटर पे सिलेक्ट करूँगा। अगर आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, पार्टनरशिप है, तो आपको अ, अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो आपको डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, अदरवाइज़ आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इंश्योरेंस पेमेंट्स में आपने वही सिंपल जो ऑनलाइन पेमेंट्स है वही सिलेक्ट करेंगे। राइट, आपने यहाँ पे मर्चेंट कैटेगरी में आपने अपना जो जो स्टोर है आपका, आप वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कि आपकी क्या, आप क्या सेल करते हैं और बिज़नेस क्या है आपका, आप वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। मेरा बिज़नेस है भाई, मैं सर्विसेज देता हूँ, नहीं भाई, नहीं नहीं नहीं, एक सेकेंड यार, एक सेकेंड। आप अपने उससे करेंगे, शू का स्टोर है, किस चीज़ का स्टोर है, तो वो आप अपने हिसाब से यहाँ से सिलेक्ट करेंगे अपनी कैटेगरी। मैं अपने हिसाब की जो मेरा स्टोर है मैं उसका, हाँ मेरा इस हिसाब से है, तो मैं अपना हेल्थ एंड ब्यूटी की करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाए कि payment mode select all that required. अच्छा, मुझे चाहिए mobile account, debit credit card, Easypaisa shop, ठीक है। मुझे ये चाहिए, डायरेक्ट डेबिट नहीं चाहिए मुझे। उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं आ जाता हूँ भाई एड स्टोर। एड स्टोर पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपने क्या करना है भाई, यहाँ पर आपने करना है आपका जो स्टोर का नाम है वो लिखना है, उसका यूआरएल देना है आपको, आपका जो भी, आपकी जो भी वेबसाइट है उसका आपने यूआरएल यहाँ पर देना है। मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इधर आके इसको पुट करूँगा। कैटेगरी आपने सेलेक्ट करनी है, कैटेगरी कौन सी है, आपने पहले भी यहाँ पे सेलेक्ट की है, दोबारा कर लें इधर। मैं यहाँ पे करता हूँ भाई, मेरी कैटेगरी है health and beauty, okay. City select करेंगे आप, एड्रेस मैंने पहले लिखा होता, आपने भी जो लिखा हो तो वही आएगा। इसके बाद आप आ जाए मेरे भाई, इसको सेव कर लें। सेव करेंगे, ठीक है, राइट। क्योंकि ये थोड़ा जूम हो रहा था जिस वजह से ये ऑप्शन नीचे शो नहीं हो रहे थे, इसको जूम आउट किया है। आज आपने यहाँ क्या करना है, ये कह रहा है कि इनवैलिड यूआरएल है, एक सेकेंड, I think ने जस्ट यहाँ पर देना है डब्ल्यू डब्ल्यू के नाम से, ठीक है, डब्ल्यू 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 डॉट, उसके बाद आपकी जो वेबसाइट है वो, राइट। I think अब ये सही है, ठीक है, एक्सेप्ट हो गया है, सेव कर लें। राइट, जैसे देखिए यहाँ पर ये आपका स्टोर ऐड हो चुका है, राइट। उसके बाद अब आप आ जाएं सर जी नीचे, बिजनेस टाइप क्या है आपका वो आप लिखेंगे।
ये ज़रूरी नहीं है, इसको आप छोड़ भी सकते हैं। सोल प्रोप्राइटर मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, आपका जो भी है वो सिलेक्ट करेंगे। अगर रजिस्टर्ड है तो आप सेलेक्ट करेंगे, अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो नो कर दें। नीचे आ जाए आप इनकम, आप इनकम क्या है आपकी, आपने वो सिलेक्ट करना है क्योंकि आप सैलरीड पर्सन नहीं है तो आप नो करेंगे कि आप बिज़नेस रन कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे लिखा है इनकम स्टेटस सैलरीड, आप सैलरीड नहीं है तो आपने यहाँ पे नो चेक मार्क करना है। करंट डेली ट्रांजैक्शन बतानी है कि डेली की जो ट्रांजैक्शन है वो कितनी हो सकती है। मैं यहाँ पे लिखूँगा पाँच हज़ार से पंद्रह हज़ार तक हो सकती है। अगर कोई डिटेल है, कोई अदर डिटेल है तो वो यहाँ पे लिखेंगे। आपका यहाँ पे लिखना है कि आपका जो बिज़नेस है वो हाई रिस्क है या लो रिस्क है। मेरा लो रिस्क बिज़नेस है, इसमें किसी तरह का कोई रिस्क नहीं है तो मैं यहाँ पे लो सेलेक्ट करूँगा। और आसान बैंक अकाउंट नहीं, मेरा जो अकाउंट है वो मेरे भाई सेटलमेंट अकाउंट चाहिए मुझे, सेटलमेंट अकाउंट है तो मैं यहाँ पे as a settlement account save select करूँगा। ऑलराइट, आपने भी यही करना है। ऑलराइट, ये करने के बाद इस तरफ आ जाए आप, स्पेशल कस्टमर नो कर दें, ठीक है। ऑलराइट, इस पे आप यहाँ पे आपने नो कर दिया और यहाँ आपने कर दिया नेचर ऑफ एक्टिविटी में आपने करना है receiving and payment from to customer. Alright, यहाँ पे टिक करेंगे। देन आपने सोर्स ऑफ फंड्स में लिखना है बिजनेस। मैं यहाँ पे बिजनेस लिख दूंगा क्योंकि मुझे ऑलराइट। अच्छा, यहाँ पे करंटली मंथली ट्रांजैक्शन बतानी है कि आपकी अभी जो ट्रांजैक्शन है वो मंथली कितनी हो जाती है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार तक हो जाती हो जाती है। एंड इधर आ जाए आप, आपकी यहाँ पे लिखनी है कि मंथली ट्रांजैक्शन कितनी होती है। मेरी ट्रांजैक्शन होती है भाई, मेरी ट्रांजैक्शन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हंड्रेड हंड्रेड ट्रांजैक्शन होती है मेरी। और वॉल्यूम कितना होता है आ, मैं पहले बता चुका हूँ पचास हज़ार तक हो जाता है, फिफ्टी थाउजेंड। राइट, अभी आपने यहाँ पे आ, सेव करना है। सेव करने के बाद आप चाहें तो नेक्स्ट कर लें, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर सॉरी, यहाँ पे कुछ मिसिंग हो गया था जी, यहाँ पर मैं ये भूल गया था, मैं इस्टेब्लिश कब से है स्टोर वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। सेलेक्ट कर ले, मेरा स्टोर क्योंकि बीस से है तो मैं बीस ही कर देता हूँ, ओके। और नेक्स्ट, अब नेक्स्ट करता हूँ। तो कोई आ, कोई इशू है मैं रिजॉल्व करके दोबारा आता हूँ वापस।
अच्छा, यहाँ पे इशू ये आ रहा था कि मैंने स-, ईयर और डेट तो सिलेक्ट कर ली थी, अ, सॉरी ईयर और मंथ सेलेक्ट कर लिया था, लेकिन डेट सेलेक्ट नहीं थी, जिसकी वजह से ये एरर दे रहा था। अभी आप मैंने ये कर लिया, तो अभी मैं आपको नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद ये कोई फॉर्म देगा, उसको फिल आउट करना है। यहाँ पे आपने करना है नॉमिनी नेम के नेक्स्ट ऑफ जो किन होता है, अगर इन केस आपको कुछ हो जाता है तो आप किसको नॉमिनी करना चाहेंगे। तो मैं यहाँ पर अपने भाई को करना चाहूँगा। मेरे भाई, अ, आप जिसको भी करना चाहें कर सकते हैं। यहाँ पे अपने, अ, जो भाई हैं उनका शनाख्ती कार्ड नंबर लिखेंगे, मतलब, मतलब जो आपके नेक्स्ट ऑफ किन होगा उनका अपने शनाख्ती कार्ड नंबर एंटर करना है। और यहाँ पर उनका रिलेशन क्या है वो लिखेंगे। मेरे भाई हैं तो मैंने लिख दिया, कॉन्टैक्ट नंबर लिखूंगा मैं उनका, राइट, ठीक है। और यहाँ पे आपने, अ, C N I C number लिखना है। जी, मैंने ये सब कुछ फिल कर लिया, शनाख्ती कार्ड नंबर दे दिया, नेक्स्ट ऑफ किन का नाम, रिलेशन, मोबाइल नंबर, एड्रेस सब दे दिया। अब मैं इसको नेक्स्ट करूँगा। सेटलमेंट लेवल पूछ रहा है कि आपकी सेटलमेंट लेवल क्या होगा। मेरा, अ, मर्चेंट है तो मैं मर्चेंट को सिलेक्ट करूँगा। Kindly select, uh, select the account you would like to have. मेरा बैंक अकाउंट है, मैं बैंक अकाउंट की यहाँ पे डिटेल दूंगा। मैं यहाँ पे मेरा बैंक है, अब बैंक अल हबीब है, तो I think ये बैंक अल हबीब का जो शॉर्ट कोड है वो है बी ए एच, राइट। उसके बाद अब मैं अपना बैंक नंबर यहाँ पे एंटर करूँगा। जी, मैंने अपना अकाउंट की डिटेल यहाँ पे, अ, एंटर कर दिया। अब मैं फेच करूँगा, फेच टाइटल करूँगा। राइट, इसने टाइटल फेच कर लिया है और अब मैं इसको करूँगा नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद अब कुछ और रिक्वायरमेंट्स है इनकी पूरी कर लेता हूँ मैं। ये कह रहा है कि would you like to integrate to your website your Facebook page. मुझे मेरी वेबसाइट है, मैं वेबसाइट पे करूँगा। अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है, फेसबुक पेज है, तो आप अपना फेसबुक पेज पे क्लिक करेंगे। और वही क्या है, अब नेक्स्ट पूछ रहा है कि choose your mode of integration, API के थ्रू करनी है या फिर प्लगइन के थ्रू करनी है। मुझे प्लगइन के थ्रू करनी है, मैंने प्लगइन पे आगे टिक मार्क करूँगा। अब वो पूछ रहा है कि आपकी WordPress है, अ, कौन सी वेबसाइट, शॉपिफाई है, कौन सी है। मेरी WordPress, अ, अ, WordPress है तो मैं WordPress पे क्लिक करूँगा। और नीचे आ जाए आप, नीचे कह रहा है कि ये इसने गाइड दी हुई है, integration गाइड है, वो आप देख सकते हैं। ईमेल एड्रेस मैं अगर, अगर आपका कोई डेवलपर है, आप खुद नहीं कर रहे हैं, आपका कोई डेवलपर है, आप चाहते हैं कि आप, अ, मतलब आपकी integration वगैरह वो डेवलपर करेगा, तो आपने वहाँ पे, अ, integration की डिटेल आपने यहाँ पर देनी है। अगर नहीं है, आप खुद कर रहे हैं, तो आप अपनी डिटेल भी दे सकते हैं। ऑलराइट, मैं यहाँ पे अपनी डिटेल डालूंगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे करना है नेक्स्ट।
ग्रेट। अच्छा जी, ये इसकी सारी जो रिक्वायरमेंट्स हमने फुलफिल कर ली है, रिव्यू करने का कह रहा है। आप रिव्यू करना चाहें तो रिव्यू कर लें, मुझे रिव्यू करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट सब कुछ ठीक ही किया है। अब अच्छा, ये सब कुछ करने के बाद आपने क्या करना है, क्योंकि ऑलरेडी जो वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, मैं नहीं चाहता मज़ीद लंबी हो, तो मैं अब क्या करूँ, नेक्स्ट करूँगा। रिव्यू कर लिया मैंने, अब नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पे कुछ एक रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे कि अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट इसको देना है एंड उसके बाद आपने इसको देना है शनाख्ती कार्ड की फ्रंट बैक पिक्चर देनी है और बस ये दो तीन चीज़ें हैं, इसको अपलोड कर दें। अपलोड करने के बाद आपने करना है सबमिट, ठीक है। यहाँ पे चेक करेंगे, चेक करने के बाद आपने सबमिट कर देना है। सबमिट करेंगे तो ये देन आपकी जो रिक्वेस्ट है वो अप्रूवल के चली जाएगी। वो के वाई सी करेंगे, के वाई सी करके आपकी जो integration आईडी है वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये था रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर, काफ़ी लेंदी था बट I think आपको समझ में आ चुका होगा। अगर इसमें भी किसी तरह का कोई इश्यू हो, कोई मसला हो, कुछ समझ में ना आ रहा हो, तो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं। ऑलराइट, अब हम नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है मेरे भाई how to install plugin, ठीक है। अब हम प्लगइन इंस्टॉल करेंगे क्योंकि अभी तक हमें जो integration आईडी है वो नहीं मिली, तो हमारा जो प्लगइन होगा वो डेमो प्लगइन होगा और डेमो प्लगइन का मतलब है वो लाइव काम नहीं करेगा जब तक ये अप्रूव नहीं करेंगे। अप्रूव करने के बाद जो integration आईडी देंगे देन उसके बाद ही वो लाइव होगा। ऑलराइट, अभी हमने क्या करना है, अभी हम जाएंगे गूगल पर। दो तरीके हैं integration करने के, इनका जो प्लगइन है वो उसके दो तरीके हैं इंस्टॉल करने का। एक तरीका ये है कि आप गूगल पर जाएं और लिखें stinger dot stinger P K slash WooCommerce Easypaisa, ठीक है। आपको ये ये लिंक पहला मिलेगा, आप इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक वेबसाइट पे लेकर जाएगा। यहाँ पर चाहें तो यहाँ से भी आप इसका जो प्लगइन है वो डाउनलोड कर सकते हैं। कोड पे क्लिक करें, कोड पे क्लिक करके आपने क्या करना है कि डाउनलोड डाउनलोड जिप पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड जिप पे क्लिक करना है करेंगे तो ये आपके पास सेव हो जाएगा और फिर आप अपनी वेबसाइट में जाके, ठीक है, वेबसाइट में जाके आपने क्या करना होगा, इसको इंस्टॉल करना होगा अपलोड में जाके। अच्छा, एक तरीका ये है। दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। दूसरा तरीका ये है दूसरा तरीका ये है भाई कि आपने जाना है अपनी वेबसाइट पे लॉगिन करना है। लॉगिन करके आप जाएंगे प्लगइन में, प्लगइन पे जाके आपने ऐड न्यू पे क्लिक करना है। टाइम ले रहा है, आ, मैं आपसे पहले ही कह चुका था कि वीडियो लंबी होने वाली है, बट जो भाई मेरे इंटरेस्टेड हैं वो इसको एंड तक देखें। अच्छा, आप जब यहाँ पर आ जाएंगे तो आपने यहाँ पे अक्सर मर्चेंट क्या करते हैं कि वो इसको Easypaisa के नाम से सर्च कर रहे होते हैं, लेकिन Easypaisa के नाम से नहीं है ये, इनका प्लगइन है ईज़ी पे के नाम से। ईज़ी पे, ईज़ी पे आप लिखेंगे, सर्च करें, सर्च करेंगे तो प्रॉब्लम में आ जाएगा। जी, ये रहा इनका प्लगइन, ईज़ी पे के नाम से है। आपने क्या करना है कि इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल जैसे ही होता है देन मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ कि क्या करना है। इंस्टॉल हो चुका है, आप एक्टिवेट कर दें। ये देखिए, एक्टिवेट करने के बाद जो प्लगइन में आ चुका है, यहाँ पे ये आ रहा है W V C W C easy pay P K, यहाँ पे आ गया है। अब मुझे करना क्या है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन करनी है। तो कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, वू कॉमर्स में जाएं आप। वू कॉमर्स जाने के बाद आप सेटिंग पे क्लिक करें। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपने क्लिक करना है पेमेंट्स पे। पेमेंट्स पे क्लिक करेंगे देन आपके सामने ये इजी पे का ऑप्शन शो हो रहा होगा, ये रहा, ठीक है। ये आप इसमें मैनेज पे क्लिक करें। ऑलराइट, मैनेज पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सामने शो हो रहा है इनेबल Easypaisa ईजी पे पी के, ठीक है। अगर ये चेक यहाँ पे लगा है तो इसका मतलब है ये आपकी वेबसाइट पे शो होगा, अगर नहीं लगा तो ये आपकी वेबसाइट पे शो नहीं होगा। मैं आपको डेमो शो करवा दूंगा, इसलिए मैं आपको यहाँ पे टिक लगा रहा हूँ। ऑलराइट, तो ये डिस्क्रिप्शन सिंपल सी है। स्टोर आईडी, देखिए मैं आपसे कहता हूँ ना, स्टोर आईडी मिलेगी जब तक रिक्वेस्ट आपकी केवाईसी वहाँ से अप्रूव नहीं होगी बैकएंड से, तब तक आपके स्टोर आईडी आपको नहीं मिलेगी। जब वो अप्रूव कर देंगे तो आपको स्टोर आईडी देंगे। स्टोर आईडी आपने यहाँ पे एंटर करने के बाद सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे तो आप लाइव हो जाएंगे। ऑलराइट, integration बहुत सिंपल है, integration में कोई मसला नहीं है। अच्छा, उसके बाद जब सेव हो जाएगी तो आप लाइव चले जाएंगे, फिर आप अपने कस्टमर से पेमेंट ले सकेंगे। ये था एक तरीका। दूसरा तरीका मैंने आपको बताया था ना कि अगर आपने प्लगइन डाउनलोड किया है, डाउनलोड करने के बाद आपने क्या करना है, सिंपल वही है, प्लगइन में जाएंगे, प्लगइन में जाने के बाद ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद आप आएंगे अपलोड प्लगइन पे। अपलोड प्लगइन पे क्लिक करेंगे, चूज़ फाइल करेंगे और जहाँ पे आपकी वो फाइल रखी हुई है वहाँ से वहाँ पे उसको सेलेक्ट करके इंस्टॉल पे क्लिक करके बाकी सारा प्रोसीजर सेम है। ऑलराइट, ये मैंने आपको बता दिया कि कॉन्फ़िगरेशन कैसे करनी है, इंस्टॉलेशन कैसे करनी है, कॉन्फ़िगरेशन का तरीका ये बता दिया। और ऑलमोस्ट जो Easypaisa का अकाउंट है वो रेडी हो चुका है। जस्ट अभी हमने उनकी अप्रूवल का वेट करना है, वो अप्रूव करेंगे, स्टोर आईडी देंगे, स्टोर आईडी जैसी देंगे तो उसके बाद मैंने आप, हमने यहाँ पे पुट करनी है। पुट करने के बाद सेव करेंगे तो वो लाइव हो जाएगा। ऑलराइट, मैं अभी आपको डेमो दिखाता हूँ कि वेबसाइट पे कैसे शो हो रहा है ये।
क्योंकि अभी वो लाइव नहीं होगा तो वर्क नहीं करेगा, लेकिन मैं आपको जस्ट शो करवा देता हूँ। मैं किसी भी प्रोडक्ट पे क्लिक करता हूँ, चेकआउट पे क्लिक करता हूँ, चेकआउट पे क्लिक किया मैंने, मुझे कोई एक प्रोडक्ट चाहिए, simple multi add to cart पे क्लिक किया, चेकआउट पे क्लिक किया, ऑलराइट, ये देखिए यहाँ पे ये शो हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये अभी लाइव नहीं है। अगर मैं पेमेंट करने की कोशिश करूँगा अभी तो ये पेमेंट देखिए ये कह रहा है कि please remit payment store name open. देखिए ये चीज़ मेरे, मैं इसको भी पेमेंट करना चाहूँगा तो पेमेंट नहीं कर सकूँगा क्योंकि ये मेरे पास ये लाइव नहीं है। ऑलराइट, तो ये था एक डेमो। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। एक और चीज़ मिसिंग है वो मैं आपको समझा देता हूँ डेमो अकाउंट क्या होता है। एक सेकंड है मुझे आप डेमो अकाउंट की मैं आपको डिटेल समझा देता हूँ। अच्छा जी, कैसे लगेगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये ऐसे लगेगा मेरे भाई, एक सेकंड में मैं आपको समझाता हूँ। अच्छा, लॉग आउट किया हमने। लॉग आउट करने के बाद देखिए यहाँ पे मैं देखता हूँ कि ये कह रहा है डेमो, इधर क्लिक here पे क्लिक करें, ये इस तरह का आपके पास सामने शो होगा। जैसे आप चेकआउट पे क्लिक करेंगे ना तो ये इस तरह की आपके पास समरी आएगी और देन आप उसको प्रोसीड टू चेकआउट कर देंगे। ऑलराइट, तो आई think मैंने आपको ए टू ज़ी पूरी कोशिश की है समझाने की Easypaisa integration का तरीका, उसकी रजिस्ट्रेशन, इंस्टॉलेशन। अगर फिर भी मेरे किसी भाई को समझ में ना आया हो तो मुझे comment section में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि उनकी कन्फ्यूजन क्लियर कर सकूँ। ऑलराइट, मिलता हूँ एक अ, अ, बहुत जल्दी नई वीडियो में, ठीक है, नए टॉपिक के साथ। ये easypaisa की integration वूकॉमर्स के साथ थी। जो मेरा भाई चाहता है किसी और प्लेटफॉर्म के थ्रू मैं करके दिखाऊँ तो मुझे comment section में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।